गुड इवनिंग दोस्तों, नमस्कार, अभिवादन आप सभी को। और जैसा कि आप जानते हैं कि इस समय पाकिस्तान में चुनाव 8 तारीख को हो चुके हैं। आप यकीन न करेंगे कि अभी तक रिजल्ट्स Baluchistan की कुछ सीट से अभी तक नहीं आए। लगभग 8 सीटों से रिजल्ट्स अभी तक नहीं आए हैं। नॉर्मल केस में ये करीब 12 घंटे के अंदर सारे रिजल्ट्स आ जाया करते थे, जो अब तक की परंपरा, जो अब तक का ट्रेडिशन रहा है, जो अब तक की रवायत रही है। लेकिन रिवायती तौर पर इस बार कुछ भी नहीं हो रहा है। और इलेक्शंस बेसिकली मुझे नहीं लगता कि इससे ज़्यादा भौड़े तरीके से कभी चोरी किए गए हों। पाकिस्तानी इलेक्शन इस बार न सिर्फ चोरी किए गए हैं, बल्कि कम से कम बलोच वोटों पर तो डाका ही डाला गया है। और मैं आपको लगातार इसके बारे में बताता रहा हूँ। आप ये देखिए कि 8 तारीख को जिस समय चुनाव हो रहा था और वोटिंग हो रही थी, और उस दिन ग्वादर जैसे और बाय the way बलोचों ने इस तमाम चुनाव का बायकॉट किया था। उन लोगों ने कहीं भी वोट डालने की अपनी कमिटमेंट कर रखी थी कि हम वोट नहीं डालेंगे। उसके बाद में उनको गन पॉइंट पर उनसे वोट डलवाने की कोशिशें की गई। जब लोकल्स ने पार्टिसिपेट किया है तो आप ये देखिए कि गोलीबारी की गई, लोगों को मारा गया। लेकिन मजे की बात क्या है, चाहे बात हामिद मीर की हो जो कि पाकिस्तान के बड़े प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट बनते हैं और बलूच सपोर्टर बनते हैं, आप ये देखिए किसी ने एक सांस नहीं ली कि दरअसल Baluchistan में चल क्या रहा था 8 तारीख को। मैं यूं तो आपको उसकी झलकियां दिखाता रहा हूं कि वहां क्या कुछ चलता रहा है, लेकिन शायद मैं आपको एक झलकी यूं दिखा दूं कि सिर्फ ये जो फोर्स्ड किस्म से बलोचों से काम करवाए जाते हैं, कहीं वोट डलवाना है, कहीं नई पार्टी बनानी है, कहीं कुछ और करना है, लोग उनके अपने तय हैं। मैं आपको कुछ चीज़ें आज सुनवाऊंगा अभी और दिखाऊंगा भी और सुनवाऊंगा भी, और आपको कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन भी दूंगा जो पाकिस्तान की मेन स्ट्रीम मीडिया में रिपोर्ट ही नहीं हो रही है। लेकिन उससे पहले दोस्तों आप ये जरा देखें कि 8 तारीख को ही Baluchistan में जरा कल्पना कीजिए कि सिक्योरिटी फोर्सेस कर क्या रही थी।
चोर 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 चोर। नहीं मुर्दे हो, नहीं मुर्दे।
मैं आपको याद दिला दूं, ये चोर कोई चोर नहीं है, ये वोटों के चोर हैं। वोटों के चोर फौजी, ये फौजियों को नारे दिए जा रहे हैं चोर के, जो बलोच चिल्ला रहे हैं। जरा देखिए।
चोर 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 चोर। नहीं मुर्दे हो, नहीं मुर्दे। मार दे, मार दे, वीडियो बनती है अभी, गोली मार और मार तू। ए देखो, ए फरौनियत गुजरात दी, ए गुजरात दी फरौनियत है।
ਇਹ ਗੁਜਰਾਤ ਦੀ ਫਰੋਨੀਅਤ ਜੇ ਭਰਾਵੋ, ਇਹ ਜੇ ਗੁਜਰਾਤ, ਇਹ ਸਾਫੇ ਸ਼ਾਲਕ ਚੋਰ ਏ। ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਫਾਇਰਿੰਗ ਕਰੋਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਜ਼ੁਲਮ ਕਰੋਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਤੁਹਾਡਾ ਜ਼ੁਲਮ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਰ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਸਕਦਾ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਬੱਜੇ ਕੋ ਨਹੀਂ ਬਜੇ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਜ਼ੁਲਮ ਹੈ, ਇਹ ਜ਼ੁਲਮ ਹੈ, ਇਹ ਜ਼ੁਲਮ ਹੈ। ਬੰਦੂਕਾਂ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਤ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਲੇਕਿਨ ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਤੁਹਾਡੀ ਇਹ ਫਰੋਨੀਅਤ ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਰਵੇਗੀ? ਉਹ ਜ਼ਾਲਮੋ, ਉਹ ਜ਼ਾਲਮੋ, ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਤੁਹਾਡੀ ਫਰੋਨੀਅਤ ਰਵੇਗੀ? ਕੋਈ ਰੋਲਾ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਰੋਲਾ ਨਹੀਂ, ਅੱਲਾ ਮਾਲਕ ਹੈ। ਜੋ ਕਰਨਾ ਹਨੇ ਕਰ ਲਿਆ ਨੇ। ਨਸੋ ਭੈਣ ਚੋਦੋ, ਨਸੋ ਚੋਰੋ, ਨਸੋ ਨਸੋ, ਮਾਰੋ ਮਾਰੋ। ਭੈਣ ਨੂੰ ਲੜਨ ਭੈਣ ਯਕੋ, ਗੋਲੀਆਂ ਚਲਾਓ ਬੜਾ, ਮਾਰੋ ਮਾਰੋ ਪਿਓ ਨੂੰ, ਭੈਣ ਤੁਹਾਡੀ ਦਾ ਖੁਦਾ, ਭੈਣ ਯਕੋ, ਭੈਣ ਨੂੰ ਲੜਨ ਜੇ।
मैं सिर्फ फ्रस्ट्रेशन दिखाना चाह रहा था। I apologise, कुछ उसमें जो कस वर्ड्स यूज हुए मेरी इंटेंशन नहीं थी, मगर ये मैं बीच में ये वीडियो बंद कर रहा हूँ, ये पूरा वीडियो नहीं बंद दिखा रहा हूँ आपको, सिर्फ इसलिए क्योंकि मेरा इरादा आपको सिर्फ इंटेंट दिखाने का है, जो सीक्वेंस पूरे का पूरा है वो दिखाना नहीं। मैं सिर्फ ये दिखाना चाह रहा हूँ कि जो फ्रस्ट्रेशन है लोगों में वो किस हद तक बढ़ती चली जा रही है और इसका कोई अंत कहीं दूर दूर तक नजर नहीं आ रहा है। अंत एक्चुअली है, अंत इसका है, ऐसा नहीं कि अंत नहीं है, और मैं उस पर भी आपसे आज बात करूंगा। एक्चुअली इस वीडियो का ताल्लुक ही इस बात से है कि ये चीजें जा कहाँ रही हैं और अल्टीमेटली इनका अंत कहाँ संभव है। <clears throat> यूं इसका अंत कहाँ होना है, मैं लगभग 1.5 साल पहले ये सब बातें पांच जने के एक एडिशन में लिख चुका हूँ, लेकिन उसके बावजूद बड़ा हैरत होती है देखकर। मैंने सोचा नहीं था कि ये सब चीजें इतनी जल्दी, इतनी तेजी से होनी शुरू हो जाएंगी। Credit, all credit goes to Pakistan army for this. इस तमाम प्रोसेस को एक्सपेडाइट करने में, इस फ्रस्ट्रेशन को बढ़ाने में, लोगों को इस हद तक लाने में सिर्फ एक और एक पार्टी जिम्मेदार है बड़ी हद में, वो है पाकिस्तानी फौज। खैर, पाकिस्तानी पंजाबी फौज टू बी ऑनेस्ट। अच्छा, आगे देखें तो मित्रों, बात ये सब चल रहा था Baluchistan में, जिसकी पाकिस्तान में दुनिया में कहीं कोई रिपोर्टिंग नहीं हो रही थी। मैं आपको उस दिन से लगातार चिल्ला रहा था, ग्वादर में उस दिन एक नहीं, दो नहीं, पांच नहीं, 10 नहीं, 16 बम फटे हैं। 16 बम 8 तारीख को, एक की रिपोर्टिंग नहीं हुई है। इनफैक्ट रात को, देर रात को जब मैं उस दिन खबरें पाकिस्तान से देख रहा था तो तमाम जर्नलिस्ट कह क्या रहे थे कि more or less Balochistan में सब पीसफुल था, सब कुछ पीसफुल था। खैर, आगे देखिए, रिजल्ट्स आने शुरू होते हैं।
दोस्तों रिजल्ट्स आने शुरू होते हैं और आप ये देखिए कि आधी रात से 8 बजे, आधी रात भी क्यों कहा जाए, 8:30, 8, 8:30 बजे कोई रात नहीं होती है, तो शाम 8, 8:30 बजे से जो EMS उनका बना है, इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम जो बनाया गया है, ये RTS का सब्स्टिट्यूट है। 2018 में इन्होंने एक RTS billions of rupees खर्च करके बनाया था, जो बना था, जिसको कहा गया था कि वो बस बेस्ट रिजोल्यूशन है इसका इलेक्शन के रिजल्ट्स को अनाउंस करने के लिए, बड़ा फेयर एंड फास्ट होगा। नहीं हुआ, RTS बंद किया गया आधी रात को और फिर जीतते nawaz Sharif को हराया गया, इमरान खान को लाया गया और लाया वैसे ही गया, बिल्कुल स्ट्रिंग्स पे, बिल्कुल किनारे पे, ऐसे कि जिससे इमरान खान भी कहीं भाग के न जाए, बस वही 10, 12, 15 लोगों की मेजोरिटी के साथ में रहे, ताकि जब भी जरूरत हो इशारा किया जाए, वो 10-15 जाएं, सरकार गिर पड़े। और वही हुआ, वही हुआ जब आखिर में आपने देखा होगा, जब नो कॉन्फिडेंस मोशन आया था तो उससे पहले MQM ने अपनी सपोर्ट विड्रॉ कर ली थी और एक एक करके सब भाग रहे थे। तो <clears throat> ठीक वही सीक्वेंस आप देखिए इस बार भी फॉलो किया जा रहा है। मगर इस सब के पीछे ऐसा नहीं है कि पॉलिटिशियंस बिल्कुल भी जिम्मेदार नहीं है। मैं उनकी जिम्मेदारी पर भी आता हूं आपसे, और उसमें बहुत से लोगों के अपने ग्रीड्स, कंप्रोमाइजेज शामिल हैं, चाहे वो सत्ता में आने की ग्रीड हो, पैसे की ग्रीड हो, पावर में रहने की ग्रीड हो, पाकिस्तान में ऊपर रहने की ग्रीड हो। तो मैं आपको बता दूं लेकिन कि हाँ, आज हुआ क्या है। सबसे पहले, इससे पहले कि मैं आपको इसके बैकग्राउंड में लेकर जाऊं, आज क्या हुआ है कि शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात हुई है जरदारी साहब से। जरदारी साहब लाहौर आए हुए हैं, उनसे मुलाकात हुई उनकी, और जरदारी साहब ने प्रपोज किया, उनको प्रपोज किया कि भाई हमारी तरफ से बिलावल जो है वो प्राइम मिनिस्टर होंगे और खुद जरदारी साहब प्रेसिडेंट होंगे, और अगर ये दोनों चीजें मंजूर हो जाती हैं तो कोलिजन गवर्नमेंट तुरंत बन जाती है, क्योंकि PPP और pmln, nawaz Sharif की पार्टी और जरदारी की पार्टी मिल जाएंगे, सरकार तुरंत तैयार, खटक से एक मिनट में सरकार बन जाएगी, तो उसमें कोई परेशानी है ही नहीं। जब इतनी साफ बात कह दी जाए एक तरफ से, तो फिर दूसरी तरफ से जाहिर है कि जवाब साफ ही आना चाहिए। वो साफ जवाब आया, और साफ जवाब क्या आया? साफ जवाब ये आया कि साहब बड़ी खुशी से आप प्राइम मिनिस्टर बनाइए बिलावल को, और आप बड़ी खुशी से प्रेसिडेंट बन जाइए, हम आपको पूरी सपोर्ट करेंगे, आप PTI से मिल जाएं और अपनी गवर्नमेंट बना लें, और हमारा आपसे वादा ये रहा कि हम उसके खिलाफ कुछ नहीं करेंगे, बल्कि हम आपको बाहर से सपोर्ट भी करेंगे, यानी कि आपकी गवर्नमेंट चलती रहे ये इंश्योर करेंगे। Kindly go ahead and make the government. दम निकल गया, दम निकल गया। क्यों? मैं आपको बता रहा हूं ना कई दिन से। दरअसल होड़ इस बात की है कि पहले आप, कोई प्राइम मिनिस्टर नहीं बनना चाहता। वो अगर वो प्राइम मिनिस्टर बनाएंगे अपने बेटे को, तो वो इस शर्त पर बनाएंगे कि nawaz Sharif की पार्टी यानी pmln उस सरकार में शामिल हो।
ताकि जो जिम्मेदारी है वो बराबर की बांटी जाए या अपनी जिम्मेदारी दूसरे पर डाली जा सके। लेकिन जरा हिसाब लगाइए, अगर pmln सरकार में शामिल ही नहीं होती तो भला जिम्मेदारी किस पर डालेंगे? और अगर सरकार में वो शामिल नहीं है तो अपेरेंटली वो अपोजिशन की बेंचेस पे बैठेगी। अगर pmln opposition की बेंचेस पे बैठेगी तो किसी भी पॉलिसी पर कभी भी आवाज उठा सकती है। दूसरी तरफ अपने वोट बैंक को नजरिए में रखते हुए, अपने वोट बैंक के इंटरेस्ट को ध्यान में रखते हुए वो कभी भी सरकार से अपनी सपोर्ट विड्रॉ कर सकती है। और अगर सपोर्ट विड्रॉ कर लेती है, क्योंकि बाहर की सपोर्ट है, अगले दिन सरकार गिर पड़ेगी। और इस सब में होगा क्या? इस सब में ठीक वैसे ही जैसे 16 महीने पहले, और 16 महीने पहले नहीं ज्यादा, 16 महीने की जो सरकार थी शहबाज शरीफ की, आप ये देखिए उसमें भी क्या हुआ। Shehbaz Sharif prime minister, leading party pmln, पीछे से सपोर्ट कौन कर रहा है? PPP। अपनी पसंदीदा उन्होंने तमाम मिनिस्ट्रीज ली, यानी कि अपने बेटे को बनाया फॉरेन मिनिस्टर, जो लगातार विदेश घूमता रहा, अपनी लॉबिंग करता रहा, मेजोरिटी टाइम उसने अमेरिका में गुजार दिया। जब बात अफगानिस्तान पे आई तो कभी नहीं गया, वो चिकना लौंडा कभी अफगानिस्तान नहीं गया अपना, है ना। मगर वहां किस वजह उसने हिना रब्बानी खर को लो भुगतो, वहां हिना रब्बानी खर गए, जिसका कि बाकायदा मुल्ला याकूब ने प्रोटेस्ट भी किया इस बात को लेकर कि भाई अगर आप सीरियस नहीं है तो अलग बात है, बट आप सीरियसली खुद क्यों नहीं आते हैं, कोई सीनियर आदमी क्यों नहीं आता है? आप एक जूनियर मिनिस्टर को भेज रहे हैं अफगानिस्तान में, that means आप हमारी बात को इंपॉर्टेंस ही नहीं देते हैं, या हमें एज अ कंट्री इंपॉर्टेंस नहीं देते हैं, नहीं देते हैं तो भुगतो, पढ़ में जाओ, उन्होंने बात ही नहीं की कोई। मुल्ला याकूब ने इनसे मिलने तक से मना कर दिया था हिना रब्बानी खर ने, तो that I remember very well, I remember that. तो दोस्तों अब मसला ये है कि ये सब चल क्या रहा है, ये चल रहा है एक पुरानी, अच्छा हाँ ये बात खत्म कर दूं मैं जरदारी वाली। तो जरदारी साहब वहां से हो गए back out, back out in the sense कि भाई पीटीआई के साथ सरकार बनाने के खतरे तो आप जानते ही, इमरान खान के साथ सरकार बनाना. अच्छा, फिर कल अगर आपको याद हो तो जियो टीवी पर हामिद मीर ने bilawal Bhutto को टेलीफोन पे ऑनलाइन लिया था, टेलीफोन पर लिया था, और टेलीफोन पर उनसे जब पूछा गया था तो उन्होंने इनकार इस बात की किया। उन्होंने ये कहा था, एक्चुअली मैं आपको बताता हूँ, जो जरदारी साहब जब गए शहबाज शरीफ के पास में, तो उनसे उन्होंने ये कहा कि हमारी पार्लियामेंट, हमारी जो भी इनकी एडवाइजरी बॉडी है PPP की, उसने ये तय किया है कि बिलावल प्राइम मिनिस्टर और जरदारी साहब प्रेसिडेंट, इस पर हम बात करेंगे आगे। तो जब उन्होंने रिफ्यूज कर दिया कि भाई आओ जाओ, जाओ आप बनाओ, जो करना करो, हम तो बाहर से सपोर्ट कर देंगे आपको, तो फिर वो बैकआउट हुए और फिर bilawal Bhutto जियो टीवी पर आते हैं और वहां पर वो क्या कहते हैं, कि साहब चूंकि हमारे यहाँ की जो बोर्ड है, पार्लियामेंट्री बोर्ड है, उसने ये फैसला लिया है, तो we will have to go back to that board to get the guidance. Basically बात टाल दी। और ये भी कि रिकंसिडर करना पड़ेगा अपनी इस तमाम जुमलेबाजी को जो उन्होंने की कि मैं प्राइम मिनिस्टर तो पापा प्रेसिडेंट, है ना, तो इससे बढ़िया कॉम्बिनेशन क्या बनेगा। अच्छा, अब मैं आपको याद कर दिलाता हूँ शहबाज शरीफ वाली गवर्नमेंट, वहां क्या हुआ था। मैं आपको वहां पे ये भी बताऊंगा कि PPP ने क्या खेल खेला और खुद शहबाज शरीफ ने भी क्या गलतियां की। तो अब देखें आप जरा, शहबाज शरीफ ने गलतियां की और उसमें कुछ nawaz Sharif भी कम नहीं थे, nawaz Sharif ने भी गलतियां की, और जो ब्लंडर किया वो इशाक दार, बेड़ा गर्क, समधी प्रेम जो है ना वो ले बैठा है। खैर, और बदले में भुगत रहा है पाकिस्तान। खैर, अब मैं आगे आपको बताता हूँ तो हुआ क्या यहाँ पर। अब ये तो बाहर हो गए गेम से, पीटीआई इमरान खान के साथ उनको करना होगा कॉम्बिनेशन तो बनाए अपना। अब बात आगे कैसे चलेगी वो देखा जाएगा, लेकिन जो शतरंज का खेल है वो जारी है। हुआ क्या था, जब इमरान को नो कॉन्फिडेंस वोट से निकाला गया तो उस समय तक आपको याद होगा जो तय हुआ था वो ये था कि इलेक्शन कमीशन के जो रूल्स थे वो चेंज होने थे, नैब के रूल्स थे वो चेंज होने थे, राइट। और उसके बाद में ये तय किया गया था कि इमीडिएटली उसके बाद में मतलब प्राइम मिनिस्टर ओथ लेंगे, ये तमाम लॉज जो है जिनको जिनमें करेक्शन की जरूरत है, जिन भी लॉज में 2-3 लॉज में जो करेक्शन की जरूरत थी वो करके and then we will go for the elections. लेकिन दोस्तों वो हुआ नहीं। This way that way, पहली बात तो वो लॉज को चेंज करने में बहुत देर लगी। जिस काम को इमीडिएटली आके आते ही करना था उस बात को 2 महीने नहीं किया गया। उन 2 महीनों में अपना लाडला जो था इमरान खान, उसने उठा के 60-62 रैलीज कर दी उठा के, पब्लिक सपोर्ट उसने जनरेट की, दुनिया भर के उसने ड्रामे किए साइबर को लेकर, और जो तमाशेबाजी की उसने, और अमेरिका के खिलाफ नैरेटिव बनाया, सब कुछ किया। और इस सब के बीच में जब वो रैली लेकर चल निकला इस्लामाबाद की तरफ, उसने अनाउंस कर दिया कि मैं आ रहा हूँ। और आपको याद होगा बाजवा ने फोन किया था, आपको याद है मशहूर फोन कॉल की प्रेस कॉन्फ्रेंस होने जा रही थी, और वो शाह महमूद कुरैशी जो हैं वो लेकर आए थे टेलीफोन इमरान खान के पास में, और इमरान खान ने मना कर दिया, नहीं बात नहीं करनी। Bajwa was online, Bajwa online था कि ये जो इस्लामाबाद की तरफ मार्च आप करने जा रहे हैं इसको ना करें because election announce होने जा रहा है और वो शहबाज शरीफ रिजाइन करने जा रहे हैं कल। But the man did not agree. नतीजन क्या हुआ? नतीजा ये हुआ कि nawaz Sharif जो लंदन में बैठे हुए थे, उन्होंने अपने भाई को कहा कि भाई अब हम रिजाइन नहीं करेंगे, अगर ये इस्लामाबाद आ रहा है तो अगर हम अब रिजाइन करते हैं तो लोग कहेंगे हमारा वोट बैंक जो है गलत समझेगा और मैसेज जाएगा एज if कि हम डर के बैठ गए हैं और डर के इनसे भाग रहे हैं, तो हमें डर कर नहीं भागना है, हमें अपनी ये पिक्चर नहीं देनी है। आगे चलिए, खैर, ये तो हुआ, ये तो बात समझ में आती है, लेकिन खेल कहाँ बिगड़ा? खेल दोस्तों यहाँ बिगड़ता है जब nawaz Sharif ये जिद पकड़ लेते हैं कि हम इमरान से फाइट नहीं करेंगे, PMLN Imran Khan की पार्टी या इमरान खान से डायरेक्ट फाइट नहीं लेगी। उनका ये कहना था कि ये गंदगी आप लेकर आए हैं, यानी कि फौज लेकर आई है, फौज ही संभाले। मुझे पर्सनली लगता है it was a wrong call, it was a wrong call. You know, आप अपनी जगह पर लाख सही हो सकते हैं, लेकिन एक पॉलिटिशियन को हैंडल करना पॉलिटिशियन का ही काम है। अगर आप पॉलिटिशियन को फौजियों से निपटवाएंगे तो फौजियों को वही आता है जो फौजी कर रहे हैं आज। भाई, they are not trained for this. उनको जो आता है वो ऐसे ही आता है, मान जा, नहीं माना डंडा मारो, केस बना दो, जेल में डाल दो, मार दो, पीट दो, गोली मार दो, यही जुगाड़बाजियां उनको आती हैं, वो यही कर रहे हैं। बट वेयर एज देखा जाए तो कहीं ना कहीं ये एक पॉलिटिकल मिसकैलकुलेशन थी on part of Nawaz Sharif, जहां पर उनको basically he have to dismantle Imran Khan politically. He should have got his cases cleared and fought him on the road, fought him on the street. लेकिन उन्होंने क्या किया, वो दरअसल घुमा फिरा के फौज की मजबूरी का फायदा उठाते हुए, क्योंकि फौज फंस चुकी थी अपने ही खेल में, और उन्होंने बेसिकली इस्तेमाल किया उसी फौज के कंधों को जिनके कंधों पर चढ़कर खुद इमरान खान आया था। It was absolutely blunderous policy in my opinion. There was no way you can apply the same formula and hope for the another result. Doesn't work like that way. It doesn't work like that. Nawaz, आप सोचिए कि अगर आप फौज के हाथ में खेलेंगे तो फौज भी तो आपसे खेलेगी। यही हो रहा है। और अब देखिए कि वो फौज जो एक वक्त पर ये कह रही थी हम तो अपोलिटिकल हो गए हैं, हम तो अपोलिटिकल हो गए हैं, आज सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी खुद फौज है। अगर नहीं तो आप मुझे बताइए फौज किस चीज के लिए स्ट्रगल कर रही है? फौज स्ट्रगल कर रही है कि तमाम investment, if at all any investment comes, ये मैं सरकास्टिकली कह रहा हूं, I intend the पन, कि अगर कोई इन्वेस्टमेंट आती है तो SIFC के थ्रू आए। क्यों आए? क्यों बनाई गई है SIFC? आपका जो एग्जिस्टिंग सिस्टम है आप उसको क्यों नहीं सुधार सकते? आप उसको रिस्ट्रक्चर क्यों नहीं कर सकते? आप ये क्यों नहीं कर सकते कि जहां पर कहीं कहीं भी हिकअप्स हैं जिनकी वजह से डिलेज होते हैं, आप उनको दूर क्यों नहीं कर सकते हैं? क्या जरूरी है कि फौज एक SIFC बनाकर बैठ करेगी, उसको हेड करेगी और फिर वो इन्वेस्टमेंट वहां लेकर आएगी? आप ये देखिए कि क्या ट्रेनिंग है asim minor साहब की फाइनेंस में, इकोनॉमिक्स में क्या ट्रेनिंग है उनकी? वो हाफिज़ कुरान हो सकते हैं, आयतें बहुत अच्छी कोट कर सकते हैं, but beyond that in one way I support him. In what way do I support him? ये जो इलेक्शन के रिजल्ट आए हैं, probably there is no way out that a government can be formed by a party, any party, any of the three parties and survive. No, it cannot survive. No party can form a government and survive 6 months. I can give you right away. I can give you right away. कोई गवर्नमेंट सिर के बल खड़ी हो जाए 6 महीने पार नहीं कर सकती। अप्रैल पार होने के बाद जो महंगाई का तूफान आएगा, पाकिस्तान में कोई संभाल नहीं पाएगा, और जाहिर है उसके रिपरकशन होंगे उस पॉलिटिकल पार्टी के लिए, और उस रिपरकशन के मायने ये है कि their political capital would be gone, उनकी पॉलिटिकल कैपिटल खत्म हो जाएगी। In any case Shahbaz Sharif अपनी पॉलिटिकल कैपिटल उन 6-16 महीनों में गंवा चुके हैं। pmln को खुद पंजाब में अपने लोग सेक्रीफाइस करने पड़े हैं। जाहिर है अब उसमें भी फौज का खेल है। वो तमाम लोग जो nawaz Sharif के करीब हुआ करते थे, आप ये देखिए, उनको हेल्प नहीं की गई, हेल्प नहीं की गई। Saad Rafique, Rana Sanaullah, all gone. Anybody close to सब गए। बचा कौन? ख्वाजा आसिफ। आप जानते हैं ख्वाजा आसिफ किसके आदमी है और किसकी लैंग्वेज बोलते हैं। That is it. Khwaja Asif बच गए। आप ये देखिए कि जो अपोनेंट्स हैं उनके, वो ऑलरेडी कोर्ट अप्रोच कर रहे हैं, ट्राइब्यूनल पे जा रहे हैं उस इलेक्शन को रिवाइव करने के लिए। इससे भी बड़ी बात, दुनिया का क्या रिएक्शन आया है? EU, UK, US, Australia, सारे अगेंस्ट। एवरीबॉडी हैज सेड कि भाई आप अपनी धांधलियां दूर करें। बीच में गुगली कौन मारता है? गुगली मारता है नैरेटिव मारने वाला। नैरेटिव कौन मारता है? नजम सेठी। नजम सेठी ये बंदा पीछे से कहीं से अपनी लेकर आता है गाइडेंस और उसको नैरेटिव बनाकर गोली बनाता रहता है, गोली देता रहता है लोगों को। फॉर एग्जाम्पल, अब वो अचानक क्या कर रहा है, यार है तो नेगेटिव रिपोर्टिंग तो हुई है यूरोप में, ऑस्ट्रेलिया में, हर जगह पर सब लोगों ने मना किया है, लेकिन उन्होंने ये कहा है कि भाई जो कुछ भी हो गया सो हो गया, अब सरकार बनाओ, आगे चलो। किसने कहा है ये? Who said this? और फिर वो आगे कहते हैं नहीं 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 नहीं, उनमें से किसी ने ये तो कहा ही नहीं कि इलेक्शन दोबारा कराओ। अब भाई मेरे, अगर वो कह रहे हैं कि तुम्हारे ये इलेक्शन जो है फ्रॉडुलेंट हुए हैं, तो और उसका रिजल्ट क्या निकलता है? फ्रॉडुलेंट इलेक्शन को अगर आप दोबारा नहीं कराएंगे तो आप क्या कराएंगे? So does somebody need to tell you this? Najam Sethi का नैरेटिव, मगर वो गोली क्या दे रहे हैं आपको घुमा के कि नहीं नहीं ये तो उन्होंने कहा ही नहीं।
तो <coughs> सॉरी दोस्तों, मैं अभी पूरी तरह से ठीक नहीं हुआ हूँ, मगर हाँ हर रोज बेहतर हो रहा हूँ जब से वापस आया हूँ। I hope in a couple of days I will be okay. तो मित्रों ये है वो सीन। इस सीन में आप ये देखिए, nawaz Sharif ने अपनी गलतियां की, शहबाज शरीफ मुझे देखिए जितना 3.5 साल में कर्जा लिया इमरान खान ने, जिसको हम कर्जे के लिए खूब गाली देते हैं, उससे ज्यादा कर्जा ले बैठे हैं शहबाज शरीफ अपने 16 महीने में। कोई बोल रहा है क्या? नहीं, कोई नहीं बोल रहा है, उनके बारे में बात नहीं होगी। तो मित्रों दरअसल गोलीबारी लगातार चल रही है, खूब चल रही है। राजनीतिक शतरंज पर बेसिकली जो पाकिस्तान के साथ हो रहा है, आने वाले दिनों में इसके रिजल्ट्स आपको बहुत जल्द और बहुत बड़े नजर आएंगे। आईएमएफ के पास जाना है, अभी आखिरी किस्त आनी है, जो भी गवर्नमेंट बनेगी शायद उसको आखिरी किस्त मिल जाए, और फिर आपको तुरंत भागना है आईएमएफ के पास में। अप्रैल में आपकी देनदारियां हैं, उसके लिए इंतजाम करना है। सऊदी अरब आपको इन्वेस्टमेंट दे नहीं रहा है क्योंकि वो कह रहा है मुझे 20% चाहिए रिकॉर्डिंग में, रिकॉर्डिंग आप दे नहीं पा रहे उसको, 20% है ही नहीं देने के लिए आपके पास। आप खुद देते हैं तो फंस जाते हैं, सरकार अगर अपना हिस्सा देती है तो फंस जाती है, फिर माइनॉरिटी स्टेक होल्डर हो जाएगी वो, है ना, फिर कैनेडियन कंपनी और सऊदी अरब जाने और रिकॉर्डिंग, कहानी खत्म। मगर और साथ ही यूएई वो क्या कह रहा है कि आप भारत से रिश्ते सुधारो तो इन्वेस्टमेंट आएगी। अब वो भारत से रिश्ते सुधारो तो वो अब nawaz Sharif चाहते थे, हैं, लेकिन फिर वो हाफिज साहब का हुक्म आ गया, उन्होंने कहा नहीं तो रिवायती हरीफ है, वहाँ तो वो तो हमको रिकॉग्नाइज ही नहीं करते, हम तो रिश्ते ठीक ही नहीं कर सकते उनसे। तो फिर अब उन्होंने अपने मैनिफेस्टो में क्या किया nawaz Sharif ने, उन्होंने फुनगी लगाई 370 वाली, जब तक 370 नहीं वापस लाएंगे हम नहीं बात करेंगे, ना करो, क्योंकि हिंदुस्तान से तो कोई कह ही नहीं रहा हमसे बात करो। देखिए पड़ोसियों से बात करनी ही पड़ती है, इस बारे में खुद हमें भी अपना दिमाग खुला रखना चाहिए, लेकिन उसकी कंडीशंस क्या होंगी वो हम तय करेंगे आज की तारीख में, क्योंकि देखना ये होगा कि यहां पर खोने पाने के लिए है क्या। ऑनेस्टली हिंदुस्तान के पास बहुत कुछ खोने पाने के लिए है नहीं पाकिस्तान के साथ में। जो स्टेटस को है वो उसमें हम ठीक कर रहे हैं, हमें कोई उसमें प्रॉब्लम नहीं आ रही है। तो I don't know कि why will India compromise on its conditions, on its position, you know, unless there is something big coming up our way, जो कि नहीं नजर आ रहा है। और ना ही वो फॉर पॉलिटिकल रीजंस कोई बड़ा सेक्रीफाइस कर सकते हैं, क्योंकि उनको अपने यहाँ पे बैकलैश फेस करना पड़ेगा। आखिर 30 साल की मेहनत के साथ में आपने जो वो पूरा का पूरा एक गैंग खड़ा किया है, Kashmir body जो खड़ी की है, उसका क्या। मैं आपको इसका एग्जांपल दिखाता हूँ। पिछले अभी 5 तारीख को मित्रों क्या हुआ था, 5 तारीख को हुआ था ये कि I am just trying to find out something to show you off. अभी आजाद कश्मीर में क्या हुआ है, जस्ट इसकी मैं सेकंड में आपको दिखा रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है मैं आपको दिखाने के लिए।
जी, जैश ए मोहम्मद को आप जानते हैं। जैश ए मोहम्मद जिसने कश्मीर के नाम पर खूब ज़बरदस्त अटैक करवाए हैं सारे में, तो जैश ने आज़ाद कश्मीर में पूरे का पूरा जुलूस निकाला है सॉलिडारिटी डे पर 5 तारीख को। मित्रों, मैं जस्ट उस वीडियो को ही आपके लिए तलाश रहा हूँ। भाई और बुढ़ा हो गया हूँ, कई बार चीज़ें दिखती नहीं है। तो जी, ये रहा कर्सर मेरा। और जैश का I am just trying to find out कहाँ गया ये। ओ गॉड, मेरे पास जैश का एक वीडियो है आपको दिखाने के लिए जो मैंने आपके लिए स्पेशली रखा हुआ है। I don't know why I am yeah no idea, I just had it anyway. हाँ, तो मित्रों खैर मैं जो बताना आपको चाह रहा था कि ये सिलसिले चल रहे हैं। मेरे पास एक वीडियो पड़ा हुआ है एक्चुअली आपको दिखाने के लिए, जिसमें जैश के लोग जो हैं वो बाकायदा पूरा प्रोटेस्ट निकाल रहे हैं आज़ाद कश्मीर में। I am finding it very strange कि why I don't have it here. Anyway, मैं आपको अभी अभी दिखाता हूँ निकाल के। I think I have it. खैर मैं ओके, तो let's go across. अब हालात क्या हैं? अब हालात ये हैं कि ये स्ट्रगल चल रही है तमाम इस बात की कि कैसे भला इनको किया जाए, कैसे भला सरकार बनाई जाए। सरकार बनाए जाने का अब कोई किस्सा बचा है नहीं सिवाय इसके कि या तो अगर किसी को स्टेबल सरकार चाहिए तो वो जाए बाहर एक बार फिर से लोगों के बीच में और नया मैंडेट लेकर आए। वो मुझे लगता है फाइनेंशियली भी पॉसिबल नहीं है। बट अगर मान भी लिया जाए ऐसा किया जाए तो दूसरा तरीका क्या बचता है? दूसरा तरीका ये बचता है दोस्तों कि आप फिर यूनिटी गवर्नमेंट बनाएं। यूनिटी गवर्नमेंट का चर्चा आज से नहीं, शहबाज शरीफ के ज़माने से चल रहा है। That means Shahbaz Sharif किसके करीब है? शहबाज शरीफ करीब हैं फौज के। शहबाज शरीफ ही अब एक लाइकली कैंडिडेट बचते हैं प्राइम मिनिस्टरशिप के, और जहां पर क्योंकि वो फौज के करीब है और फौज उनको पसंद करेगी। लेकिन फिर उसकी शर्तें pmln क्या लगाएगी, PPP का उसमें क्या रोल होगा क्या नहीं होगा, ये देखने में मोस्ट लाइकली सिनेरियो PPP और pmln का ही बनता है। लेकिन मैं आपको उसमें भी बता दूं, चाहे शहबाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर बने चाहे जो, आप ये मानकर जरूर चल लीजिए कि गवर्नमेंट 6 महीने बाद लफड़ा कर जाएगी, वो बहुत मुश्किल है संभालना। और दूसरी बात, अगर यूनिटी गवर्नमेंट के लिए जाते हैं तो अगेन उसकी अपनी मुश्किलें हैं, क्योंकि हर आदमी जो सरकार में आता है वो अपने अपने खर्चे निकालने के लिए आता है। देखिए नवाज उसने इमरान खान ने क्या किया, इमरान खान ने 1-2 करोड़ लेकर लोगों से उनको टिकट दी है। तो अब जो इंडिपेंडेंट्स है वो क्या कह रहे हैं, वो ये कह रहे हैं कि भाई हम तो अपना 1 करोड़ लेकर आए हैं, 2 करोड़ देकर आए हैं इमरान खान को, तो हम पार्टी की हमारे किसी काम की वजह से उसने उनको नहीं दिया है, उसने हमसे माल लिया है और दिए हैं, टिकट दिए हैं, तो फिर भला हम उसके लिए ऑब्लाइज्ड क्यों हैं कि हम इमरान खान के लिए जो है किसी पार्टी में शामिल ना हो और इमरान खान का इंतजार करें या उसकी शर्तों पर काम करें? वो चीज़ समझ में नहीं आती है। एक बात। दूसरी, तो बेसिकली वहां से पल्ला झटकने की बात आ रही है। कुछ लोग pmln में ऑलरेडी शामिल हो चुके हैं। दूसरी तरफ एक और खबर मैं आपको दूं और वो इंपॉर्टेंट है, काइंडली इसको जरा गौर से सुनिएगा। PPP के लिए, ड्यू रिस्पेक्ट to PPP voters, सच्चाई क्या है? 3 से 4 सीटों के अलावा, Baluchistan की बात कर रहा हूं, 3 से 4 सीटों के अलावा दोस्तों तमाम सीटें जो हैं वो फौज की मदद से उनको मिली हैं। बाप को हम लोग गाली देते हैं, बाप पार्टी जो है, बाप मतलब बलूचिस्तान अवामी पार्टी, वो उसको चाहे आप गाली दें इस बात के लिए कि वो फौज की पार्टी है, लेकिन सच क्या है कि जब ये PPP जैसी पार्टियां जो हैं वो फौज के हाथों में बाप बन जाती हैं, ठीक वही बाप पार्टी की तरह से ही काम करती हैं, तब हम बेसिकली इन चीजों को कहना बिल्कुल भूल जाते हैं। देखें Baluchistan में आज क्या हो रहा है। Baluchistan में 3 सीटों का मैं आपसे जिक्र कर रहा हूं। बाप का नाम मलिक शाह गुरगैज, ये NA 259 से लड़े हैं इलेक्शन, ग्वादर कच्छ में, ग्वादर कच्छ में हो गया, जीत गए साहब। ये नाम याद रखिएगा। पहला नाम बाप का मलिक शाह, बेटा उबैद गोरगेज, ये बेटा है, ये PB 44 में इलेक्शन लड़ा है क्वेटा 7 में। और तीसरा एक ये इनका ये वो है, सन इन लॉ है। सन इन लॉ कौन है? अब्दुल सरमद गोरजैग। ये कहां से है? ये PB 40 से इलेक्शन लड़े हैं। और जनाब ये तीनों के तीनों अपने इलाके में, इनको एक आदमी नहीं जानता। <laughs> ये जिस तीनों इलाके जहां से इलेक्शन लड़े हैं इनको एक आदमी नहीं जानता है और ये जीत कर आ गए हैं। अब बताइए कैसे जीत कर आ गए, सोचते रहिए। एक ये हुआ। फिर आप ये देखिए कि जाहिर है इस बारे में Baluchistan इलेक्शन को लेकर मेन स्ट्रीम मीडिया बिल्कुल चुप है और जो नेशनल पार्टी के लीडर्स हैं या जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट के स्पोक्स पर्सन है वही अपना जाना चाहिए और क्या क्या तो ये सब कह रहे हैं कि जो, और देखिए इन लोगों ने तमाम को क्लेम किया है, फौजियों को, फौजी जो है, हाँ और सुनिए, एक कर्नल का नाम आ रहा है, कर्नल शहबाज। कर्नल शहबाज ने जो है जान बलदी को फोन किया है बाकायदा और उनको उन्होंने इन्फॉर्म किया है कि भाई साहब आप जरा साइड हो जाएं और वरना उड़ा दिए जाओगे। तो ये उनको भी इलेक्टोरल मैंडेट उनका चोरी कर लिया गया है। और तीसरे आप चलें, मीनवाइल अब आगे क्या है, PPP national assembly Gwadar से मलिक शाह गोरदेज, ओके हाँ, ये मलिक साहब जो गोरदेज हैं ये नज़दीक हैं किसके? एस्टेब्लिशमेंट के, और ये इंस्ट्रूमेंटल रहे हैं फ्रेश कैंडिडेट्स को रिक्रूट करने में PPP के लिए, pakistan peoples party के लिए। कहाँ? Baluchistan में। ओके। <laughs> और दूसरी पार्टियों जो है उनकी दूसरी पार्ट से, मतलब Baluchistan के दूसरे हिस्सों से। फरवरी जनरल इलेक्शन में ये जो फरवरी का जो जनरल इलेक्शन है वो इसमें इंजीनियरिंग जाहिर है वो तो रही ही रही है। 2018 में भी ये जो मलिक शाह गुरेज हैं, इनका जो सन इन लॉ है अकबर अस्कानी, ये <laughs> अपनी जगह पे अननोन था कि कोई इसको जानता नहीं था, लोगों को कोई नहीं जानता था। लेकिन भाई साहब ये भी चुना गया <laughs> वही कश डिस्ट्रिक्ट से <laughs> है ना। तो ये सिलसिले हैं। मैं आपको एक सुना देता हूँ, ये क्या है, वीडियो आया हुआ है कोई,
सदाम 159, मियाँ खान 3, मीर दोस्तेन डोमकी 36, नवाबजादा शाहजैन 3, वो भी उल्टा लिखा हुआ है। ये इन्होंने रिजल्ट बनाया है। सदाम 297, मियाँ खान 0, मीर दोस्तेन खान डोमकी 68, नवाबजादा शाहजैन बुगटी 2, सदाम 328, मियाँ खान 0। ये 0 0 आपको नजर आ रहे हैं। इस तरह के बहुत सारे फॉर्म 45 तमाम मेरे पास मौजूद है। ये पड़े हुए हैं, ये थैली भरी हुई है, ये पड़े हुए हैं, ये पड़े हुए हैं।
इस तरह के फॉर्म 45 बना रखे हैं खुद भर भर के,
इनके मुताबिक इसके 5000 भी नहीं बन रहे। आप लोगों ने उधर शो 46 किया हुआ है, हमारे बन रहे हैं 46, आपने शो 29 किया है। ये कोई इंसाफ
देख रहे हैं 46 बन रहे हैं और वहां शो के कितने करें 20। तो इस तरह से घपलेबाजी जो है तमाम। आगे देखिए,
है? आप लोग चाहते क्या है? आप लोग ये चाहते हैं कि हम दोबारा जिस तरह बांग्लादेश हमसे अलग हुआ, ये मुल्क टूटा, जब आपने मुजीब रहमान के 80% जो उसकी अक्सरियत थी उसको अक्सरियत ने उठ के अकलियत में बदल दी, जो अकलियत थी उसको अक्सरियत में बदलने में ये फायदा मिला कि हमारे पाकिस्तान को दो लख्त करवा दिया आपने। इस तरह आपने हर मौके पर पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया है।
देख रहे हैं आप, ये है बलूचियों की फीलिंग इस वक्त। मैं आपको एक और सुनाता हूँ, एक ऑडियो जरा सुनिए जो मुझे मतलब बेसिकली मैंने इसको मेरे पास रिकॉर्डिंग मैंने कर ली थी इसकी, इसलिए क्योंकि मैं आपको नाम नहीं बता रहा हूँ कि किसका है, लेकिन ये इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है, जरा सुनिए।
गैबी मदद means from the agencies, all जो जीते हुए लोग थे हमारे पार्टीज के या दूसरे पार्टीज के, इन सबको हराया। अख्तर मेंगल को भी अभी दूसरी दफा मतलब वो।
ये लेडी जो बोल रही है अख्तर मेंगल के इलाके से ही आती हैं, वो उन्हीं की कॉन्स्टिट्यूएंसी में रहती हैं और इन्होंने ही ये मुझे भेजा था। और आप ये जरा देखिए कि किस तरह से अख्तर मेंगल को वहां हराया गया है। क्यों अख्तर मेंगल को हराया गया है? क्योंकि वो आवाज उठा रहा था पिछली पार्लियामेंट में डिसअपियर्ड लोगों के लिए, जो गुमशुदा लोग हैं उनके लिए बार बार आवाज उठा रहा था, चाहे वो शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट हो उसमें या उससे पहले इमरान खान की गवर्नमेंट में। उन दोनों सरकारों में वो शामिल ही इसीलिए हुए थे अख्तर मेंगल की डिसअपियर्ड लोगों के लिए, गुमशुदा लोगों के लिए उनको रिकवर किया जाए, मगर उनको अब हरा दिया गया है ताकि बाहर हो जाए।
वो जीता हुआ सीट उसके हरा दिए पीपल्स पार्टी वाले और उनको ला रहे हैं। तो गैबी मदद से मुराद है कि एजेंसीज are involved. उन्होंने इमरान खान की दफा भी बोला था इमरान खान को कि हम आपको बाकी सारे देंगे, but keep away from Balochistan because इधर हम किसी को, ये हमारी मतलब प्रॉपर्टी
ये बात फौज की हो रही है,
है, here we do whatever we want. तो it's like it's उनके बाप का है ना, it's they have Balochistan is theirs, so they want to give this message. This is our property. Nobody has any right on this land.
बलोचों का।
Gaibi madad means from the agencies. All जो
बेसिकली ये मुझे आपको बताना था कि देखिए ये एक्चुअल हालात हैं कि किस तरह से वहां लोगों को हराया जा रहा है फौजी मदद से। तो दोस्तों होना क्या जा रहा है, होना अल्टीमेटली यही है कि फाइनेंशियली अभी ये जो आईएमएफ का सिलसिला चलेगा, अप्रैल में महंगाई का जोर बढ़ेगा, महंगाई का जोर लोगों की कमर तोड़ेगा, सरकार जो भी बनी हुई होगी उसकी ऐसी की तैसी होगी सरकार, और सड़कों पर प्रोटेस्ट बढ़ेंगे। आप ये देखिए पीटीआई के भी लोग जो कि सरकार में शामिल नहीं हो रहे हैं, ना हो पाएंगे, ना उनको लेकर कोई गवर्नमेंट बनाएगा ऐसा लगता है, तो <clears throat> और ना ही उनको लेकर कोई गवर्नमेंट बनाने दी जाएगी। आप जरा गौर से पढ़िएगा asim munir का जो मैसेज है, आपको साफ नजर आएगा उसमें कहा क्या जा रहा है। डेमोक्रेटिक फोर्सेज और वो पार्टीज जो नेशनल एजेंडा को सामने रखकर चलती हैं वो मिलकर सरकार बनाए। Apparently what it means is खबरदार को पीटीआई की तरफ गया तो बातें चाहे जो हो रही हो, चाहे कोई सब कुछ चल रहा हो, लेकिन और इस बीच में एक और आ गई है आज पिटीशन, देखिए सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन आज आ गई है जिसमें ये कहा गया, कल एक पिटीशन आ गई है जिसमें कहा गया है कि 3 दिन के अंदर अंदर अगर ये जो इंडिपेंडेंट्स हैं वो शामिल नहीं होते हैं किसी न किसी पार्टी में तो इनकी जो सीटें हैं वो डी नोटिफाई कर दी जाएं, क्योंकि ये लोग बेसिकली इंडिपेंडेंट होने का कोई मतलब ही नहीं रह जाए। चुनाव आप इंडिपेंडेंट लड़ लीजिए, लेकिन उसके बाद में आपको पार्टियों में शामिल होना पड़ेगा। इस तरह का वो एक नॉर्म लेकर आना चाह रहे हैं। I don't know whether Supreme Court इस तरह की कोई फरियाद सुनेगी या नहीं, लेकिन वो एक आगे देखने की बात होगी। इस तरह की चीजें पाकिस्तान में चलती रहती हैं कई बार नैरेटिव बनाने के लिए कि सुप्रीम कोर्ट में जाएगा, मसला उठेगा, बात होगी, प्रोटेस्ट होंगे और देखा जाएगा बाद में कहाँ किसको क्या मौका मिलता है, कौन क्या कर गुजरेगा। तो basically it's only a question of when Pakistan is getting down the drain, but it seems the road जिस पर इस समय फौज ने पाकिस्तान को डाल दिया है, वहां पॉलिटिशियंस ने अपनी गलतियां की हैं मगर फौज ने ब्लंडर किए हैं, और अब ऐसी हालत में है कि कोई भी माई का लाल जिम्मेदारी लेकर इस मुल्क को ठीक नहीं कर सकता है।
और खास तौर पर जब पब्लिक ही अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी मारने के लिए तैयार हो रही हो। जिन लोगों ने इस समय पर ऐसे मौके पर जानते हुए कि पाकिस्तान की क्या हालत है, इमरान खान को लाने की कोशिश की है, बेसिकली ये सुसाइड करने जैसी चीजें हैं। तो वो हो रहा है, सुसाइड करना है, thank you very much, suicide करिए। मुल्क सुसाइड करते हैं नहीं है, उनकी पब्लिक मुल्कों से सुसाइड करवाती है। इस वक्त जो इलेक्शन हुआ है, जो इसका मैंडेट आया है, वो पाकिस्तान को सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल सुसाइड की तरफ लेकर जा रहा है। यही कहना था मुझे आपसे, और मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा वीडियो को <clears throat> and sorry, like and share कीजिएगा वीडियो को और सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में। सॉरी ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया, बट बात थी कहनी ही थी। मिलते हैं अगले वीडियो में। Good night.